हेलो दोस्तों, welcome to Civil Mantraa। आज का दोस्तों जो हमारा टॉपिक है वह Strength of material से रिलेटेड है, जिसे हम SOM भी कहते हैं। ओके, आज का हमारा जो टॉपिक है वह है slope and deflection. कि slope और deflection क्या होता है और इसका फॉर्मूला क्या होता है और इसका डेरिवेशन क्या होता है, सारी चीजें हम डिटेल से डिस्कस करेंगे। पहले मैं थोड़ा डिस्कस कर देता हूं, ऑलरेडी आपको शायद पता भी हो कि Deflection क्या होता है। सपोज that ये हमारी क्या एक बीम है, जब ये बीम है इसका रिएक्शन फोर्स मैंने मान लिया इस पॉइंट पे लग रहा है और इसमें W load क्या है, वर्क कर रहा है। जब ये W load इस बीम पे लगेगा तो हमारी जो बीम है कुछ इस तरीके से कर्व फाइंड करेगी। पहले इसका जो पॉइंट था P point पे था इसका, यानी कोई भी Deflection नहीं हुआ था। जब ये लोड लगा इस बीम पे तो जो इसका Deflection यानी जो लोड के कारण जो P था ये भी P1 consider कर लेते हैं, ये हमारा P2 हो जाएगा। ओके, अब हम क्या देखते हैं, जो ये डिस्टेंस हमारा फाइंड कर रहा है P1 से और P2 की जो दूरी है यही हमारी कहलाती है Deflection. ओके, क्या कहलाता है, Deflection, और इसे हम डिनोट करते हैं Y से। ओके ओके, कोई प्रॉब्लम नहीं। अब हम बात करते हैं Slope की। इसके पहले डिटेल्स भी मैंने इसके पहले डिस्कस किया डिटेल से कि slope and deflection के बारे में। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो जरूर देख लें। फिलहाल हमारा यहाँ इसके हम डेरिवेशन की बात करेंगे, फिर भी मैं थोड़ा आपको बता देता हूं। अब मैं बात करता हूं Slope की। अगर हमें slope फाइंड करना है उस पॉइंट के लिए तो इसमें क्या करें, हम एक टेंजेंट फाइंड करें। एक टेंजेंट फाइंड करेंगे तो अगर हम देखें जो हम टेंजेंट डाल रहे हैं तो एक थीटा एंगल पे कोई कंसीडर करेगा, ये थीटा एंगल हमारा फाइंड करेगा। सपोज ये थीटा है हमारा, तो ये जो हमारा थीटा एंगल फाइंड हो रहा है यही हमारा कहलाता है Slope, कि इस पॉइंट पे हमारा Slope कितना होगा। ओके, ये तो हो गई दोस्तों नॉर्मल डिस्कशन। अब हम बात करते हैं इसके डेरिवेशन की, कि डेरिवेशन कैसे फाइंड करेंगे। सपोज that ये जो हमारी बीम बेंट हुई थी, मैं इसको इस तरीके से फिगर लेता हूं, ये मैंने मान लिया ए है और ये हमारा पॉइंट क्या है, बी है। ये बीम कुछ इस तरीके से डिफ्लेक्स होगी, इस तरीके से। इसको मैं क्या कर लेता हूं, अभी एक सर्कुलर आर्क कंसिडर कर लेता हूं पूरा, ठीक है। ये हमारा ए पॉइंट है, ये बी है, और जो भी हमारा Slope फाइंड हो रहा है इसमें यानी Deflection, वो हमारा क्या है, वाई है, वाई डिस्टेंस पे है। इस पे मैंने एक परपेंडिकुलर ड्रा किया और इसकी जो पूरी डिस्टेंस है वह कितनी है, एल है, तो ये कितनी हो जाएगी, एल अपॉन टू, और ये भी हो जाएगी एल अपॉन टू।
इस पॉइंट पे हमें फाइंड करना है, इसलिए इसलिए मैंने इसमें टेंजेंट फाइंड कर दिया। जब टेंजेंट फाइंड करूँगा तो ये क्या हो जाएगा, थीटा हो जाएगा slope के लिए। ओके, अब यहाँ से इसकी कुछ रेडियस होगी, इस रेडियस को मैंने मान लिया आर है और ये रेडियस को मैंने मान लिया आर है, सिर्फ फाइंड करने के लिए। ओके, अगर ये थीटा है तो ये थीटा होगा, ये 90 होगा तो ये कितना हो जाएगा, 90 माइनस थीटा। ओके, यहाँ तक कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, यहाँ तक आपको समझ में आ गया होगा। अब जो जो चीज मैंने बताई है वो मैंने बता दिया। आर हमारा क्या है, रेडियस ऑफ कर्वेचर है, वाई हमारा क्या है, यहाँ Deflection है। अब आई हमारा इसमें फाइंड होगा, आई हमारा क्या है, मोमेंट ऑफ इनर्शिया है, ई यंग मॉडुलस और थीटा हमारा क्या है, slope है। यहाँ तक कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। अगर हम इस जियोमेट्री को देखें, जियोमेट्री ऑफ द सर्कल को, तो मैं एक रिलेशन फाइंड हो रहा होगा कि अगर मैं इसको ओ कंसिडर करूँ और इसको मैं सी डैश मान लेता हूँ, इसको मैंने मान लेता हूँ सी, तो ए और सी, ए सी इंटू सी और बी होगा। और सिमिलरिटी के अगर हम देखें, सिमिलरिटी के हिसाब से तो सी और सी डैश और सी और ये मैं पॉइंट हो गया हमारा डी, ये दोनों इक्वल होंगे, सी सी डैश और इंटू सी और डी। एक पॉइंट को A C C B, okay, C C dash C और डी। तो इसकी वैल्यू कितनी है, L upon two, L by two, C और सी डैश की वैल्यू वाई है। अब और सी और डी की चाहिए, ये आर है, इस तरीके से आर होगा, यानी two R minus Y, two R minus Y, क्योंकि ये वाई है। ये वैल्यू हमें यहाँ से फाइंड हो गई। अब हम क्या देखते हैं, ये हो जाएगा L square upon four Y और ये टू वाई माइनस वाई, दोनों को सॉल्व करते हैं, ये कितना हो जाएगा टू वाई स्क्वायर, ये वाई स्क्वायर यानी हाँ ठीक है टू वाई स्क्वायर, ये हाँ एक मिनट कोई कोई गलत, अच्छा ये टू आर है ना दोस्त, ये टू आर होगा, ओके ये टू आर होगा, तो एल स्क्वायर अपॉन फोर ये हमारा हो गया टू वाई और आर और ये हो गया वाई स्क्वायर। हम क्या देख रहे हैं कि जो हमारा Deflection है ये वाई स्क्वायर बहुत स्मॉल है, इसको हम निगलेक्ट कर सकते हैं, तो क्योंकि वाई हमारा क्या है, Deflection है यहाँ, तो इसको हम लिख सकते हैं एल अपॉन फोर, ये हो जाएगा टू वाई और आर। आर की वैल्यू हम यहाँ से फाइंड करेंगे तो हो जाएगा L square upon eight Y, क्योंकि यह क्या है फोर है। तो इस तरीके से हमारा जो वाई की वैल्यू फाइंड होगी L square upon eight R हमारा फाइंड हो जाएगा। हमें फाइंड क्या करना है, Deflection और slope को। तो ये हमारा ये Y L square upon eight R आ गया। अब फ्रॉम द बेंडिंग इक्वेशन से हमने जैसे कि ऑलरेडी डिस्कस किया है कि बेंडिंग इक्वेशन क्या होती है, इसका डेरिवेशन क्या होता है, सारी चीजें हम डिटेल से डिस्कस किए हैं। तो मैं रिलेशन फाइंड हुआ था M upon I equal to E upon R.
अब हम आर की यहां से कन्वर्ट करें तो आर इक्वल टू कितना हो जाएगा, ई आई अपान एम। यहां तक कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। ओके, अब देखो अब हम क्या कर सकते हैं, हमें ये क्या आर है, इस आर की वैल्यू यहां पुट कर दें, क्योंकि बेंडिंग इक्वेशन पर आर की वैल्यू पुट कर दें तो क्या हो जाएगा, एल स्क्वायर, ये हो जाएगा eight E I upon M. यहां तक कोई प्रॉब्लम नहीं। इसको सॉल्व किया तो कितना हो जाएगा, वाई एट है, ये एल है, एम ऊपर जाएगा, ये कितना हो जाएगा, M L square upon eight E I. तो कहने का मतलब जो हमारा Deflection होगा वह कितना होगा, M L square upon eight E I. यह हो गया हमारा Deflection. कि हमारा Deflection एक्चुअल में कितना फाइंड होगा इस कंडीशन में जब हमारी बीम डब्ल्यू लोड से लग रही है और वो कर्व को फाइंड कर रही है। अब हम बात करते हैं इसमें slope की, कि हमारा slope कितना फाइंड होगा। किसकी बात करेंगे, slope की। अगर हम ये ट्रायंगल को देखें, जैसे कि हमारा ए, ओ और सी, एक हमारा ट्रायंगल बन रहा है। जब हम ए, ओ और सी की ट्रायंगल की बात करते हैं तो हम यहां साइन थीटा को फाइंड करें, साइन थीटा इक्वल टू क्या होगा, ए सी अपान ए ओ हो जाएगा ना, ए सी ए और ओ। तो ए सी, ए सी हमारा यहां कितना है, एल अपान टू है, और ये हमारी आर है। ठीक है, फिगर आपको देख लिया है। तो एल ये हो जाएगा टू और आर। साइन थीटा हमारा क्या है, स्मॉल है, इसलिए हम यहां थीटा कंसिडर करते हैं, theta equal to L upon two upon R हो गया। फिर वही कंडीशन, आर की वैल्यू हम कहां से निकालेंगे, इस रिलेशन से। आर की वैल्यू क्या किया हमने, पुट कर दिया, R L equal to two E I और ये हो गया एम। ये क्या है, थीटा। ये थीटा जो हमारा आएगा, थीटा मतलब slope M L upon two E I हमारा फाइंड होगा। ओके, अब देखो ये तो हमारा क्या थीटा ए था। अगर हम थीटा बी की बात करें तो ये सिमेट्रिक कंडीशन में थीटा ए हमारा जितना होगा वो थीटा बी भी हमारा होगा, क्योंकि अगर हम यहां भी slope डालें तो वो भी वही कंडीशन हमें फाइंड करेगा। तो जो हमारा थीटा ए होगा और थीटा बी क्या होगा, दोनों क्या होंगे, दोनों इक्वल होंगे। ओके, तो ये दोस्तों हमारा कंप्लीट स्टडी हो गया कि हमारा slope क्या होता है, Deflection क्या होता है और इसका डेरिवेशन क्या होता है। Thank you watching this video दोस्तों। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है दोस्तों तो प्लीज चैनल को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करें।